सबी को प्रणाम हर्वल रेमिडी इस नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है मैं तो इम्मुनुटी को बढ़ाने के विशेश आफसकता पड़ती है आज ऐसे ही एक प्लांट की चर्चा करेंगे जो हमारी इम्मुनुटी को बढ़ाने में विशेश साहता करता है यह जो प्लांट आप देख रहे हैं इसके उपर वाइट कलर के जो फाइबर्स दिख रहे हैं कॉटन जैसे इसका भी बहुत सारा उप्योग किया जाता है इससे मेट्रेसिस तयार किया जाते हैं तो पहले जाने इस प्लांट का नाम इस प्लांट को कड़ वीड कहा गया है और जो मेट्रेसिस होते हैं वो एंजाइटी को रिलीव करने के लिए बनाया जाते हैं इससे नीद अच्छी आती है और साइन्टिफिकली इसको अभी प्रूव तो नहीं किया गया है लेकिन ट्रेडिशनल प्रक्टिस में बताते हैं कि इसके जो यह जो वाइट फाइबर्स है इससे बनाये हुए जो मेट्रेसिस होते हैं वो एंजाइटी को भी काफी हद तक कम करते हैं अब हम जाने इसके केमिकल कॉंस्टेंट की तो इसके अंदर यूर्सोलिक एसिड और कुमेरिन पाए जाते हैं यूर्सोलिक एसिड और कुमेरिन हम पहले भी आपको बता चुके ह है नेचुरल ब्लड्थिनर का कारे करते हैं इसके अलावा इसके अंदर बैटुलिंक एसेड पोली सिट्रॉन और बेकलिंक भी पाए जाता है जो कि यह जो फ्लेवनाइड और जो फिनॉलिक कंपाउंड है यह है अपना जो एक्टिविटी सो करते हैं एंटी एचाइव अदर कहीं है तो उसके अगेंस्ट भी अपनी पोटेंशी रखते हैं और खास्तोर से एंटी एचाइवी इनका पोटेंशल है और लितोस्पर्मिक एसेड बहुत अच्छा कारिय करता है इसको लोकल भासा में कुछ लोग धुडू भी कहते हैं धुडू तो यह धुडू ज कीजिए बहुत अच्छा कारे करता है इसको जब आप चबा के देखेंगे तो चबा के देखने के बाद च्विंगम की तरह लगता है इसको कुछ लोग तो पूर मेंस गम भी कहते हैं पूर मेंस गम और यह क्या करता है कि डाइबिटीज को भी कंट्रोल करने में अच्छा क कर सकते हैं और क्योंकि हर्मोसं में नहीं पाय जाता है इसको ड्राइ करके इसका पावडर बना के आप लोग रख सकते हैं बहुत अच्छा बारी करता है पेट में गर्मी हो गई हो या गर्मी के कारण अलसर हो जाता हो तो उस कीस में भी इसका आप juice बना के पीजे बहुत अच्छा कार्य करता है विबिन प्रकार के जो गट के infection भी होते हैं उसमें भी यह गट के मकोसा को maintain करता है और उसके होने वाले infection से भी हमें निजात दिलाता है बहुत अच्छा यह प्लांट है कि साथियों आपको पता ही होगा कि HIV कितनी खतरनाक बीमारी है और इसको तो लाइलाज भी कहा गया है उसमें मूलता है इम्यूटी काफी हद तक खतम हो जाती है तो HIV के पेसेंट में भी इसकी बहुत अच्छी अक्टिविटी देखी गई है और उनमें भी इम्यूटी बढ़ाने का अच्छा कारे करता है तो यह जो ग्यान की बाते हैं आप इसको अपने साथियों को शेयर कीजिए और अगर आप अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आने वाले और जो प्लांट हैं वो उनकी जानकारी आप तक मिलती रहे इन्हीं बातों के साथ मैं अपने वानी को विराम देता हूं आप सभी का धन्यवाद प्रणाम